दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त संतोष कुमार साहू, छत्तीसगढ़ दिल्ली राजरा से TEAM BEACON FIRE के इस मंच पे aap sabhi का स्वागत और अभिनंदन करता हूं। और दोस्तों aap sabhi का स्वागत अभिनंदन मैं करता हूं और अपनी पूरी कोर टीम का भी अभिनंदन हम करते हैं TEAM BEACON FIRE के इस मंच के। और आज जैसा aap sabhi को पता है, आज हमारा जो दिन रहता है फाउंडर डिस्कशन डे का दिन रहता है। आज के दिन हम कुछ विचार विमर्श करते हैं कि ONPASSIVE हमारी ज़िंदगी में क्या बदलाव लेके आएगा, ONPASSIVE के आने के बाद हमारा जीवन कैसा होगा, हमारा सोच कैसा होगा। बहुत सारी ऐसी बातें हैं दोस्तों जिस पे हम विचार कर सकते हैं। तो aap sabhi मित्रों को मैं आमंत्रित करता हूं कि aap sabhi भी आएँ और इस पार्टिसिपेंट जरूर करें इस फाउंडर डिस्कशन डे में, क्योंकि जितना ज़्यादा डिस्कस हम करेंगे दोस्तों उतना ज़्यादा हम ONPASSIVE के प्रति खुलते जाएंगे, ONPASSIVE के प्रति हम गंभीर होते जाएंगे। क्योंकि ONPASSIVE कोई एक ऐसे सिस्टम नहीं है दोस्तों जो आज से पहले हम लोगों ने देखा या आज से पहले हम लोगों ने किसी सिस्टम को ज्वाइन किया। ये एक ऐसी अनुभूति है जिसके बारे में हम जितना भी सुनते हैं, जितना भी इसको महसूस करते हैं, हर बार हमें एक नयापन, एक नया चीज़ देखने को मिलता है। क्योंकि जिस उद्देश्य के साथ, जिस मिशन के साथ, जिस विजन के साथ ये ONPASSIVE आप और हम सबके बीच में आया है दोस्तों, ये निश्चित तौर पे इतना बड़ा, अ, टर्न, टर्निंग पॉइंट हम सबके जीवन में, हम सबके सोच में आने वाला है, जिसके बारे में हम लोगों ने अभी तक सिर्फ सोचा था या कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने सोचा भी नहीं था। आपने कई बार सुना होगा हमारे सीईओ मिस्टर एस मुफारा जी को, वो हर बार यही बोलते हैं कि ONPASSIVE जो है वो आपकी और हमारी सोच से भी कई गुना बड़ी है। तो रियल में दोस्तों आज जैसे जैसे हम ONPASSIVE को समझते हैं तो लगता है हमने अभी तक जितना सोचा था उससे कई गुना बड़ी ये सिस्टम है और कई गुना बड़ा ये बदलाव हम सबके लिए लेके आने वाला है। तो हमें ज़रूरत है उसके साथ ट्यून रहने की, उस विजन के साथ अपने आप को ट्यून करने की, उस मिशन के साथ अपने आप को बनाए रखने की। क्योंकि दोस्तों कई बार आपने देखा होगा, कई बार हमने सुना हुआ है कि हम बहुत प्रयास करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं और, अ, जब वो मंजिल हमारे बहुत नज़दीक आने वाली रहती है तभी हम उस रास्ते से हट जाते हैं। तो ऐसा हम सबके जीवन में ना हो। निश्चित तौर पे जिस विजन के साथ इस सिस्टम की शुरुआत हुई थी, आज उसका प्रतिफल हम लोगों को दिख रहा है कि किस, अ, रूप में, किस वे में ONPASSIVE हम सबके लिए आ रहा है। नई नई टूल्स आज रोज हमें उसके इंट्रोड्यूस कराया जा रहा है। तो पेशेंस के साथ ट्यून रहिए और ऐसे ही जितने भी मंच होते हैं जहाँ पर भी बात करने का मौका आता है, जहाँ पर भी अपने विचार साझा करने का मौका आता है, तो ज़रूर aap sabhi से अनुरोध है पुनः कि अपने विचार जरूर साझा करें। क्योंकि दोस्तों हो सकता है हम जो चीज़ सोचते हैं आपकी सोच थोड़ी सी अलग हो तो हमें भी एक नई सोच मिल जाती है। तो आइए इसके साथ हम ट्यून रहें और आज के सेशन को हम आगे कंटिन्यू करते हैं। और इसके लिए मैं हम सब के बीच हमारे बहुत ही बेहतरीन dynamic mister OP Verma ji को आमंत्रित करता हूँ कि सर आप आएँ और आज के सेशन को कंटिन्यू करें।
वर्मा ji.
Please welcome sir.
Thank you thank you Santosh ji. TEAM BEACON FIRE के मंच पर उपस्थित सभी साथियों को मैं ओपी वर्मा फ्रॉम टोहाना आप सभी का स्वागत करता हूँ, नमस्कार करता हूँ, वेलकम करता हूँ। जैसा कि साथियों संतोष जी ने बताया कि आज हमारा फाउंडर का जो डिस्कशन डे होता है, हम आपस में कंपनी को लेके डिस्कस कर सकते हैं कि अपनी जर्नी कैसी है, हमने कैसे इसके अंदर ज्वाइन किया है और कोई किस तरीके से हम इसके बारे में विचार करते हैं, हमारा फ्यूचर के बारे में हमारी क्या सोच है। तो इन सभी चीजों के लिए आज हमारा जो फाउंडर डिस्कशन डे होता है, तो आज हम खुल के उस चीज के लिए डिस्कस कर सकते हैं। जिस भी साथी को डिस्कस करनी है तो अपना पहले हैंड रेस करेगा वो, उसके बाद वन बाय वन हम उनके साथ डिस्कस करेंगे। तो आगे मंच की कार्रवाई के लिए मैं हमारे रिस्पेक्टेड श्री हरीश जी को आमंत्रित करता हूं। सर आइए, welcome HARISH sir ji.
Thank you, thank you very much OP Verma ji, thank you मुझे आज इनवाइट करने के लिए। साथियों नमस्कार, मैं आपका होस्ट और दोस्त HARISH SHARMA फ्रॉम बहादुरगढ़ हरियाणा। दिल की गहराइयों से आप सभी साथियों का और अभिनंदन, स्वागत और वेलकम करता हूं माय डियर फ्रेंड्स। और साथ ही साथ आज हमारे मंच पर उपस्थित मिस्टर अशोक कुमार गोस्वामी जी का हम स्पेशल वेलकम करते हैं कि उन्होंने आज हमारे इस मंच पर शिरकत की है फाउंडर्स डिस्कशन डे पर। तो अशोक जी आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत वेलकम है सर और आभार है।
Thank you sir, thank you, thank you sir, thank you.
जी जी जी। तो साथियों आज हमारा फाउंडर डिस्कशन होता है, उससे पहले देखिए हम एक लाइन में कहीं पढ़ पढ़ी थी आज, मैंने पता नहीं कहाँ, ध्यान नहीं कहाँ, उसमें लिखा था कि अगर हम बिना लक्ष्य के चलते हैं तो हम गति करते हैं, गति पकड़ते हैं, और लक्ष्य के साथ अगर हम कहीं चलते हैं तो हम प्रगति करते हैं। बिना लक्ष्य के गति तो हो सकती है, लेकिन लक्ष्य के साथ जब हम चलते हैं तो प्रगति करते हैं। माय डियर फ्रेंड्स, ONPASSIVE जो चल रही है शुरू से 2018 से, वो लक्ष्य लेकर चल रही है। जब लक्ष्य निर्धारित होता है तो लगातार प्रोग्रेस होती है। और पिछले तीन सालों के अंदर आपने, हो सकता है किसी ने डेढ़ साल, दो साल या छह महीने, दो महीने, चार महीने, जितने भी दिन आपने ज्वाइन किया है, अगर आप पीछे के बैकग्राउंड को नहीं देख पाए हैं तो भी हम आपको बताएं, पिछले डेढ़ साल के अंदर हमने भी डेढ़ पौने दो साल लगभग होने को है, तो हमने भी डेढ़ दो साल में जो प्रगति देखी है ONPASSIVE के अंदर, वो माइंड ब्लोइंग है माय डियर फ्रेंड्स।
और सबसे खास बात क्या है कि आपके और हमारे पास ना अपने जीवन का काफी अनुभव है। बहुत सारे साथी मल्टी लेवल marketing से हैं, बहुत सारे दोस्त जैसे कि अशोक कुमार स्वामी जी हमारे साथ हैं, जिनके पास लंबा चौड़ा अनुभव है। मैं भी हूँ, वर्मा जी हैं, है ना, सुभाष जी हैं, संतोष जी हैं, और बहुत सारे साथी ऐसे हमारे बीच आप में से भी उपस्थित हैं जिन्होंने अपने जीवन में बहुत सारी चीजें देखी हैं दोस्तों। लेकिन जब ONPASSIVE आया तो हमें भी ये लगा कि यार ये कोई ऐसा, चलो ठीक है कंपनी आ रही है, दुनिया भर की कंपनियां आती हैं, शुरुआत में हम इसी तरीके से लेके चले। लेकिन जैसे जैसे हम इस गहराई में उतरते चले गए, क्योंकि Technology की हमें भी कोई जानकारी नहीं थी, हमने तो प्रोडक्ट बेस और ये नेटवर्क बनाकर और ये ऐसा ही काम किया था। लेकिन Technology किस तरह से काम करती है, इंटरनेट किस तरह से काम करता है, इंटरनेट के ऊपर रेवेन्यू कैसे जनरेट होता है, कोई वेबसाइट रेवेन्यू किस तरह से जनरेट करती है, या ट्रैफिक की परिभाषा क्या होती है इंटरनेट पर, और ट्रैफिक, ऑर्गेनिक ट्रैफिक क्या होता है, ओ एस ई ओ क्या की क्या भूमिका होती है किसी भी वेबसाइट को प्रमोट करने में, जिसे search engine optimisation, keyword research, और ये सारे शब्द हमारे लिए नए थे दोस्तों। लेकिन जैसे जैसे इसकी गहराई में उतरते चले गए तो एक चीज समझ में आ गई कि हम एक तो सही समय पर सही कॉन्सेप्ट और सही सिस्टम में, क्योंकि ये आज का जो दौर है वो इंटरनेट का है। इंटरनेट से संबंधित कोई भी व्यापार कोई कर रहा है तो डेफिनेटली वो ट्रेडिशनल जो marketing या व्यापार करने के तरीके थे उनसे वो गति ते, और तेजी से पकड़ रहा है। उसके व्यापार में ग्रोथ जो आ रही है इंटरनेट की वजह से वो बहुत तेजी से हो रही है। ये वर्तमान की स्थिति है। और इसी वजह से बहुत सारे क्या ज्यादातर लोग ज्यादातर लोग क्या कर रहे हैं, इंटरनेट अपने व्यापार को इंटरनेट के थ्रू डेवलप करने का प्रयास कर रहे हैं। अब हम जब ONPASSIVE की बात करते हैं दोस्तों, तो हमें ये समझने की बहुत कतई जरूरत हो जाती है, बिसाइड इसके कि भाई ये इतना दिन हो गया, इन सारी चीजों पर थोड़ा सा एक बार थोड़ा साइड कर दें कि जब हम इंटरनेट की बात कर रहे हैं तो हम तो टोटल, हम in the sense ONPASSIVE, ONPASSIVE तो टोटल इंटरनेट को ही बदलने जा रहा है दोस्तों। ये बहुत बड़ी बात है। इंटरनेट को बदलना मतलब टोटल इंटरनेट सॉल्यूशन के रूप में इस पूरी दुनिया के सामने कोई एक कॉन्सेप्ट देना, और इसके पीछे कितनी तैयारियां कर रही होंगी आप और हम समझिए कि हम जब अपने घर में या हम अपना एक ड्रीम हाउस बनाना, बनाने की जब सोचते हैं, बहुत सारे लोगों का सपना होगा कि अपना, अपने मन पसंदीदा घर हम बनाएं। ये कौन क्या कर रहा है भैया?
ये स्क्रीन के साथ किसी ने कुछ किया है, कौन है ये श्रीमान? चलिए दोस्तों रिक्वेस्ट है, चलो मैं इसको, ये ऐसा होना तो नहीं चाहिए, आज कैसे हुआ है, मैं इसको थोड़ा सा एक मिनट, राइट, अब मैं भी कोई नहीं कर पाएगा। यस, अभी जिन्होंने भी अभी किया था एक बार फिर करके देखें सर प्रयास, अगर होता है तो आपसे, <laughs> अदरवाइज हम कंटिन्यू करते हैं। <clears throat> थोड़ा सा डिस्टरबेंस होता है साथियों, अगर कुछ ऐसा होता है कि वो कंटिन्यूटी टूट टूट जाती है। अब हम जिस पे बात कर रहे थे पता नहीं क्या कहाँ पर थे, <clears throat> तो थोड़ा सा डिस्टरबेंस होता है, प्लीज ऐसा ना करें। और ये हमारी ही गलती है कि हमने इसको पहले से ही सेटल नहीं किया, सॉरी फॉर that.
Total internet बदलने की बात कर रहे थे।
हाँ यस, और जब कोई टोटल इंटरनेट बदलने का कॉन्सेप्ट लेकर आ रहा है इस पूरी दुनिया को, और हम ये देखिए, जब हम अपना ड्रीम हाउस बनाने की बात करते हैं, या मुझे अपना घर बनाना है, या हमारे घर में कोई ऑर्गेनाइज, किसी भी फंक्शन को ऑर्गेनाइज करना है, तो हम ये समझते हैं कि हमें कितनी कितनी प्रिपरेशन करनी पड़ती है ना। और प्रिपरेशन यानी कि तैयारियां महत्वपूर्ण होती हैं। जितनी बेहतरीन तैयारियां करते हैं, हमारा वो फंक्शन, हमारा वो जो भी हम करना चाह रहे हैं, वो उसका एग्जीक्यूशन उतना बेहतर हो जाता है, राइट। तो ONPASSIVE जो इतने दिनों से जो ड्रीम लेकर चल रही है, एस मुफरा जी का जो ड्रीम है ONPASSIVE को लेकर, जो विजन है ONPASSIVE को लेकर, अब जो समय आ रहा है my dear friends, वो एग्जीक्यूशन का आ रहा है। यानी कि ONPASSIVE अपने आप को प्रेजेंट करने जा रही है बहुत जल्दी इस पूरे वर्ल्ड के सामने। तो हमें अब यहाँ ये समझने की जरूरत है कि वो कितना बेहतर होना चाहिए, क्योंकि first impression is the last impression, आपने भी देखा होगा। और एस सर ने हमेशा एक बार बोला है दोस्तों कि हम ये uh, कोई ऐसी नहीं है कि हम कोई डेट बता कर चले कि, क्योंकि जिस तरह से हम प्रोसेस में हैं, जब कोई काम कर रहा होता है तो उसमें कोई चीज नई आ जाती है या कोई नया स्टेप हम जब उठाते हैं तो उसके लिए फिर सारा रिक्रिएट करना पड़ता है सारी चीजों को। और ONPASSIVE उसी तरीके से डेवलप हो रहा है, हम करते करते बड़े हो रहे हैं, हम करते करते, हम in the sense ONPASSIVE, ONPASSIVE जैसे स्टार्टिंग में चला था 2018 में, तब इतना बड़ा विजन लेकर नहीं चले थे कि हम हमें आने वाले समय में डाटा सेंटर में भी काम करना है, हमें एनर्जी में भी लेकर आएंगे, हम ये मैं सारी चीजें खुद इन हाउस करेंगे, ऐसा नहीं था। ये जब जब इस प्रोसेस पे चले तो जब चैलेंजेस आए, जो मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग की बात कर रहा हूँ, हो सकता है मैं गलत भी हूँ, जब हम प्रोसेस पे चले, यानी कि एस सर इस प्रोसेस पे चले, तो डेफिनेटली चैलेंजेस आए, क्योंकि कोई भी रास्ता बिना चैलेंजेस के आपको ज़िंदगी में तैर नहीं करना पड़ सकता, ऐसा होता नहीं है, हमेशा चैलेंजेस आएँगे। जिस तरह आप कहीं पर जाते हैं तो कोई भी सड़क आपको आपकी सीधी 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 आपकी मंजिल तक नहीं ले जा सकती, कहीं ना कहीं सड़क में मोड़ भी आएँगे, उतार चढ़ाव भी आएँगे, ब्रेकर भी आएगा। तो यही प्रोसेस ONPASSIVE के साथ भी रहा। जैसे जैसे ONPASSIVE इस प्रोसेस में आगे बढ़ी साथियों, तो कुछ ना कुछ चैलेंजेस डेफिनेटली आए जो हम लोगों को नहीं पता, जो कर रहा है, जो डेवलप कर रहा है, उसको डेफिनेटली उनके सामने वो चैलेंजेस आए, क्योंकि ये वर्ल्ड लेवल का काम है, हर एक कंट्रीज के अंदर गवर्नमेंट के साथ भी बात करनी पड़ सकती पड़, पड़ रही है और वो सारी चीजें चल रही हैं। तो जब चैलेंजेस आए, चाहे वो थर्ड पार्टी को लेकर आया, चाहे वो पेमेंट गेटवे को लेकर आया, या कोई और भी कोई बहुत सारे चैलेंजेस रहे होंगे, या जैसे चाहे लीगल इश्यूज को लेकर आया या टूल्स को लेकर आया, तो ये डिसाइड किया गया, जो है सर ने बताया, कि हम किसी भी थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट नहीं करेंगे, जो कुछ भी करेंगे हम खुद करेंगे, खुद इन हाउस करेंगे। और जब ये डिसीजन लिया गया होगा तो डेफिनेटली उसके लिए फिर और इतनी तैयारियाँ करने की जरूरत पड़ेगी, जैसे कि अभी डाटा सेंटर्स तैयार किए जा रहे हैं, जो ऑलमोस्ट बताया जा रहा है जैसे कि वो तैयार हो चुके हैं, बहुत जल्दी इन सारी चीजों पर वर्कआउट होने जा रहा है, मतलब एग्जीक्यूट होने जा रहा है। तो कुल मिलाकर बात यह है दोस्तों कि आज हम अपनी जिंदगी में जो कुछ भी कर चुके हैं उसको एक साइड कर दीजिए, और ऑन ONPASSIVE के लॉन्च होने के बाद का जो एक साल होगा ना, वो हमारी पूरी जिंदगी के ऊपर भारी पड़ने वाला है। इतने बेहतरीन कॉन्सेप्ट में है, क्योंकि एक बेहतर इंसान के द्वारा नेक नियत से शुरू किए गए बिजनेस का नाम है my dear friends ONPASSIVE, जो इस पूरी मानव जाति के इतिहास को बदलने का बदलने की क्षमता रखता है, वो दम रखता है और वो सोच रखता है जो आने वाले समय में इस हिंदुस्तान क्या पूरे वर्ल्ड के अंदर डंका बजाने वाले। तो आज के इस फाउंडर डिस्कशन डे में मैं अगेन आप सभी साथियों का welcome करता हूँ, स्वागत करता हूँ, और आप जो भी हमारे बीच उपस्थित हैं साथी, वो इसमें पार्टिसिपेट ले सकते हैं। हम डिस्कशन करेंगे, ये शेयरिंग नहीं है। एक तो एक कॉन्सेप्ट इस इसके उसको बात को समझें, ये डिस्कशन है। आप अगर कोई भी हैंड रेज कर कर आता है ओपनली, नहीं तो हम फिर अपने चूज करते हैं कुछ साथियों को। तो हम ये देखना चाहेंगे आज के इस सेशन के अंदर कि आप और हम कितनी अंडरस्टैंडिंग बना पाए हैं ONPASSIVE को लेकर, या आपके मन में किसी तरह के कोई नकारात्मक कोई विचार भी आ रहे हैं तो उसको भी आप डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि ये डिस्कशन डे है। तो ओपनली आप आज के प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कीजिए, और आज के कार्यक्रम को आगे जो भी पार्टिसिपेट आते हैं उनसे पहले मैं इनवाइट करता हूं हमारे आज के जो चीफ गेस्ट हैं मिस्टर अशोक कुमार गोस्वामी जी। सर आप आइए प्लीज, welcome है आपका। और पूरे इस विषय पर आप अपने विचार किस तरह से रखते हैं और किस तरह से देखते हैं, तो प्लीज आपको हम इनवाइट करते हैं कि आप शेयर कीजिए sir, please. Welcome Ashok Kumar ji.
Thank you sir, thank you, thank you sir, आपको बहुत बहुत मैनी मैनी thanks आपको, क्योंकि जब से आपका लिंक मिला है मेरे को तब से हम कोशिश कर रहे हैं।
जी जी।
खाली आपका लिंक नहीं है, इंडिया का अंदर हिंदी और बंगाली में जितने सारे वेबिनार हो रहे हैं उसमें हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इसका कारण क्या है पहले ये बात हम बताएंगे।
जी।
क्योंकि देखिए आज का जो आपका TEAM BEACON FIRE का जो ग्रुप है इसमें तो मेरा कोई फाउंडर नहीं है उसमें, लेकिन हम क्यों आया आप लोगों का ग्रुप में, सबसे बड़ी बात यही है।
हम्म।
हम पहले हम आप लोगों को जितने सारे पार्टिसिपेट यहाँ पर है सबको मेरी तरफ से नमस्कार। हम बंगाली कलकत्ता से है, लेकिन हिंदी भी हम बताते हैं, बोलते हैं, और सैल्यूट करते हैं उस महान इंसान को जो इंसान रूप में आज जन्म लिया धरती में, एस मुफारा सर को कोटि कोटि नमस्कार है। और सैल्यूट करते हैं all over world LC member और सारे लीडर्स, सारे फाउंडर्स को, क्योंकि उसी के कारण आज सारे दुनिया में 12 लाख हम लोग कम्युनिटी बन गया है, एक पावर बन गया, एक अंपायर खड़ा हो चुका है, रेवोल्यूशन खड़ा हो चुका है ऑल ओवर वर्ल्ड में। तो पहले हम बात करेंगे, यहाँ पर फाउंडर्स डिस्कशन डे है। मेरा जो सोच, मेरा जो एक्सपीरियंस ONPASSIVE के लेके वही हम बताएंगे आप लोगों को। शायद आप मेरा जो एक्सपीरियंस है आप लोगों को उससे ज़्यादा भी है, एक्सपर्ट भी यहाँ पर है, और जिसका नहीं है वो भी एक्सपीरियंस यहाँ पर ले सकते हैं। हम लोग आपस में डिस्कसिंग करेंगे, डिस्कशन करेंगे कि हम लोगों का कमी क्या है और क्या करने वाला है आगे, आने वाला दिन में हम लोग क्या करेंगे, कैसे हम लोगों को इस 12 लाख फाउंडर जो है सारे वर्ल्ड को जो 450 करोड़ 500 करोड़ इंटरनेट यूजर हो उसको कैसे हम लोग इस ONPASSIVE platform में लाएंगे और सबका जो डेवलप है लाइफ है उसको कैसे चेंज करेंगे, यही है। क्योंकि देखिए ONPASSIVE ऐसा एक सिस्टम है आज तक दुनिया में नहीं मिला, सही में नहीं मिला, उसीलिए सैल्यूट करते बार बार एस मुफारा सर को। तो देखिए ये ONPASSIVE का पहले ये जानना जरूरी है कि ONPASSIVE का अपॉर्चुनिटी क्या है। पहले इसको अच्छी तरह से हर बंदे को दिमाग में सेट करना है, लेना है, और माइंड में जो नेगेटिविटी बात है जो आज तक जो जो जिसका एज है चल रहे, कुछ ना कुछ तो कमाई कर रहे, जिसके जिसके लिए जीविका अर्जन हो रहे, आपको घर चल रहे। लेकिन आप लोगों को जो पहले के जो सोच है, आज तक ONPASSIVE फाउंडर में आने के पहले जो सोच है, उस सोच जो था उसको पहले आप लोग जब लोग हम लोग जैसे मोबाइल में ज़्यादा स्टॉक हो जाता है, रिफ्रेश कर देते हैं लैपटॉप, डेस्कटॉप, मोबाइल को, घर को हम लोग सफाई करते हैं, रिफ्रेश करते हैं। तो उसी तरह पहले आप लोगों का दिमाग को रिफ्रेश कर लीजिए, क्योंकि इसलिए रिफ्रेश करना जरूरी है, कुछ वहां पर खाली नहीं होगा तो आपको इस प्रोजेक्ट, इस सिस्टम का नहीं घुसेगा। क्योंकि नेगेटिव सोच कभी भी पॉजिटिव सोच में बदलने के लिए रिफ्रेश करना जरूरी है। तो दोस्तों, ONPASSIVE का अपॉर्चुनिटी क्या है? ONPASSIVE का पहला अपॉर्चुनिटी जो है, आज तक दुनिया में जितने सारे बिजनेस आया है, हम लोग जानते हैं, जितने सारे सिस्टम है, चाहे ट्रेडिशनल हो, चाहे मैन्युफैक्चरिंग हो, चाहे ऑनलाइन हो, चाहे नौकरी हो, चाहे जॉब हो, चाहे मल्टी, कोई भी वर्क हो, उससे अलग था सिस्टम है जो हम लोगों को दिमाग में आज तक नहीं था। अकेला एस मुफारेह सर का दिमाग में आया कि दुनिया में ऐसा एक सिस्टम हो सकता है जिस सिस्टम में दुनिया को बदल सकता है, और वो सिस्टम ऐसा एक बिजनेस मॉडल जो सेकंड में वर्ल्ड में कोई भी कंट्री, कोई भी कहां पर भी पहुंच सकता है। हम लोग कोई भी प्रोडक्ट का बिजनेस या कोई भी अलग सा बिजनेस करते हैं तो हम लोग एरिया में बिजनेस करते हैं, उसको मान लीजिए हम इंडिया में कोई बिजनेस कर सकते हैं तो वो अदर्स कंट्री में नहीं कर सकते, उसमें बहुत सारे बाउंडिंग है, बहुत सारे कुछ है। लेकिन ऐसा एक सिस्टम जो हर बंदे को जरूरत है आज का डेट में, प्रेजेंट और फ्यूचर में, और वो एक ही सिस्टम है जिसका नाम है इंटरनेट। जो इंटरनेट ऑल ओवर वर्ल्ड में सबका जरूरत है, क्योंकि प्रेजेंट टाइम सारे दुनिया टेक्नोलॉजी में चल रहे और आने वाला फ्यूचर फुल्ली टेक्नोलॉजी होने वाला है, टेक्नोलॉजी में चलेगा, ऐसा होने वाला है। तो हम लोग पहले जैसा सोच रखेंगे कि हम लोग अभी तक जो बाइक आया, फोर व्हीलर आया, हम लोग साइकिल में थोड़ी जाते हैं, क्योंकि पहले तो आविष्कार हुआ था साइकिल, तो हम लोग साइकिल में क्यों नहीं जाते? क्योंकि हम लोग फास्ट जाना चाहते हैं, मेरा लक्ष्य जो है वहां पर फास्ट जाना चाहते हैं, उसीलिए उसी तरह अपग्रेडेशन का दुनिया में समय के साथ साथ हम लोग खुद को दुनिया जैसे बदल रहे, हम लोग खुद को अपग्रेडेशन नहीं करेंगे तो हम लोगों को पछताना पड़ेगा, बैकग्राउंड में रहेंगे। ONPASSIVE का अपॉर्चुनिटी यही है कि आज तक दुनिया में कोई भी बंदा गरीब के लिए नहीं सोचा, क्योंकि दुनिया में बहुत बड़ा बड़ा ट्रिलियन बिलियन डॉलर का कंपनी है, आदमी है, मल्टीनेशनल कंपनी है, IT expert है, रिसर्चर है, बहुत कुछ है। लेकिन किसी ने आज तक ये नहीं सोचा कि जिसका पास ट्रिलियन ट्रिलियन डॉलर है बट किसी का खाना नहीं मिलता है, कपड़ा भी नहीं मिलता है, तो ये जो दुनिया का जो फिनेंशियल फ्रीडम है इसको कैसे कम किया जाए, इसको कैसे इक्वल डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। हम लोग कोई भी बिजनेस करने से पहले हम लोग क्या देखते हैं कि उस प्रोडक्ट का नीड कितना आदमी का है। हर चीज में देखिए दिमाग खोल के, मान लीजिए हम गेहूं का बिजनेस करेंगे तो इंडिया में, तो इंडिया में बहुत सारे स्टेट जो है वो चावल खाते हैं, गेहूं नहीं खाते, तो वो बिजनेस ऑल ओवर इंडिया में नहीं होगा। उसी तरह हम वेस्ट बंगाल में चावल खाते हैं तो हम सोचेंगे कि ऑल ओवर इंडिया चावल का बिजनेस करेंगे तो नहीं होगा और उसको कॉस्टिंग भी बढ़ेगा। लेकिन ऐसा ही एक बिजनेस सिस्टम है, सिस्टम है जो दुनिया में हर बंदे का जरूरत है, चाहे उसको खाना मिले या नहीं मिले, लेकिन ऑनलाइन आज का डेट में ऑनलाइन का डिजिटल का जरूरत है। लेकिन यहाँ पर आते हैं बात कि आज तक हम लोग जो ऑनलाइन का काम कर रहे हैं, हम लोगों को सबको पता हो चुका है, कोरोना का चक्कर में सबको पता हो गया ऑनलाइन का जरूरत कितना ज्यादा है कि और ऑनलाइन में हम लोग घर बैठ के कौन सा काम नहीं कर रहे, दवाई मंगा रहे, बैंक का काम कर रहे, एनी प्रोडक्ट ले रहे, हर काम हम लोग ऑनलाइन में कर रहे। लेकिन इसमें आता है बहुत सारे बंदा ये बताते हैं कि ऑनलाइन में हम लोग फोन और लैपटॉप और डेस्कटॉप में जो एप्लीकेशन मतलब इंटरनेट प्रोडक्ट यूज करते हो फ्री में करते हैं, ये बात सही है। लेकिन इसी में हम लोगों को दिमाग देना है, हम लोग फ्री में जरूर इसको डाउनलोड किया है, लेकिन हम लोगों को फ्री में देखना नहीं मांगता, हम लोग रिचार्ज नहीं करते हैं तो हम लोग नहीं देख पाते। मतलब हम लोगों को ये जो ऑल ओवर वर्ल्ड में जितने सारे बड़ा बड़ा IT company हुए जो IT product बनाते हैं, एप्लीकेशन बनाते हैं, ये लोग हम लोगों को, क्योंकि हम लोग इंटरनेट का बारे में इतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, उसीलिए हम लोगों को बोका बना के, गुड़बक बना के वो लोग ट्रिलियन ट्रिलियन डॉलर का मालिक बन रहे हैं। और ये जो करप्शन है, मतलब आज तक दुनिया में जितने सारे इंटरनेट का चल रहे हैं वो करप्शन इंटरनेट है, और इसी को करेक्शन करने के लिए ONPASSIVE आ रहे। और हम लोगों का ONPASSIVE अपॉर्चुनिटी ऐसा मिला कि आज तक दुनिया में हम लोग आम आदमी है, इंटरनेट का अतक नहीं जानते हैं, कुछ भी नहीं जानते हैं, लेकिन हम लोगों को ये अपॉर्चुनिटी ONPASSIVE के जरिए से मिल मिल रहे हैं कि हम लोग कुछ भी नहीं जानेंगे तब भी हम लोगों को मनी जनरेट करके देगा एक सिस्टम में, AI technology ऑटोमेशन सिस्टम में। हम लोगों को कुछ नहीं करना है, करेंगे ऑटोमेशन सिस्टम, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। और ONPASSIVE का जो और भी बड़ा बड़ा अपॉर्चुनिटी है इसको दिमाग से लेंगे, क्योंकि दुनिया में जो एप्लीकेशन अभी तक है सबको करेक्शन करके और न्यू फीचर न्यू साइंस डाल के नहीं है तो उसमें न्यू साइंस न्यू फीचर डाल के हर एप्लीकेशन को इतना इजीएस कर दिया और इतना अट्रैक्टिव कर दिया, और इसी में हर बंदा उस जो एप्लीकेशन आएगा उसको यूज करने में बाउंड हो जाएगा। ONPASSIVE में ओनली फॉर डिजिटल प्रोडक्ट नहीं है, ONPASSIVE का मूल जो लक्ष्य लक्ष्य है एनी सेक्टर में। आप लोग सोचेंगे कि ONPASSIVE only digital online internet product में होगा, नहीं, ONPASSIVE इंटरनेट ओनली प्रोडक्ट में नहीं है, फिजिकल प्रोडक्ट में भी आएगा, न्यूक्लियर में आएगा, जैसे वाईफाई आएगा। उसी तरह जो हम लोगों को मान लीजिए एग्जाम्पल में बताते हैं, हम लोग जब कोई भी दुकान, कोई भी एरिया में कोई दुकान एक बार स्टार्ट करते हैं किसी का दुकान में, तो वहां पर आपका व्यवहार हो या आपका प्रोडक्ट सस्ता हो, तो आपका दुकान में जैसे सेल बढ़ते हैं तो धीरे धीरे कस्टमर बढ़ते हैं, तो आप दुकान को बढ़ाते हैं, हर प्रोडक्ट और प्रोडक्ट लेके उस दुकान को बड़ा करने का कोशिश करते हैं। और उस टाइम आपको फाइनेंसर भी साइड से मिल जाता है, विश्वास आ जाता है कि आप एक बिजनेसमैन है, आपको पैसा देना मतलब डूबेगा नहीं, तो आपको पैसा देना स्टार्ट हो जाता है और आपका बिजनेस दिन के दिन उस दुकान में ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट, एक प्रोडक्ट से लेके सौ प्रोडक्ट, उसी तरह एक समय हो जाता है बिग बाजार। आपका दुकान में बिग बाजार जैसा एनी प्रोडक्ट मिलता है। वो कैसे होता है? आपका दुकान बढ़ता है कस्टमर से, जिसका पास कस्टमर है उसी का पास सब कुछ है। उसी तरह ONPASSIVE का प्रोडक्ट जो आ रहे हैं, हम लोग सोच रहे हैं आज ONPASSIVE क्यों नहीं लॉन्च हो रहे, ONPASSIVE की कितन, क्यों इतना लेट कर रहे हैं दोस्तों? ONPASSIVE जैसा हम एग्जाम्पल दिया, ONPASSIVE कोई भी मान लीजिए हम लोग कोई भी प्रोडक्ट marketing में प्रोडक्शन करेंगे तो उसको हम लोग देखें, देखते हैं पहले रिसर्च करके उसका डिमांड कितना है, उसका नीड कितना है। तो उसी तरह ONPASSIVE मेरे ख्याल से अभी जो देख रहे हैं, जो जो प्रोडक्ट लेके आया अभी तक, उसको हम लोग जो 12 लाख फाउंडर हुआ, इसमें बीटा टेस्टिंग मतलब उस प्रोडक्ट का नीड कितना आदमी कर रहे हैं, उसका फीचर क्या है, उसको और कितना और देना चाहिए, मतलब कस्टमर पहले ही क्रिएट कर रहे, डिमांड क्रिएट कर रहे कंपनी। मेरा ख्याल से यही है, हर प्रोडक्ट का पहले से ही मार्केट से आने से पहले डिमांड इतना क्रिएट कर दिया कि आने वाले जैसे ही एक एक प्रोडक्ट आएगा और बूम होने वाला है ऑल ओवर वर्ल्ड में। तो दोस्तों ONPASSIVE का अपॉर्चुनिटी हम लोगों का लाइफ में बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है, इसी, इसको किसी भी जरिए से खोना नहीं चाहिए और जिसको नहीं मिला है आज उसको लेके आइए, क्योंकि ये दोबारा कभी नहीं मिलेगा। ONPASSIVE only digital product में नहीं, फिजिकल ऑल सेक्टर में, क्रिप्टो करेंसी में, ट्रेडिंग में, मतलब ऑल ओवर में इतना सारे जो जो सिस्टम है हर सिस्टम में आएगा, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी बड़ा लाख फाउंडर मतलब मालिक बन चुके हैं। माउथ टू माउथ फिर जो marketing होता है उससे बड़ा marketing दुनिया में किसी में नहीं है। आज देखिए इसी टाइम में, आज अभी मान लीजिए 5 बजे से 10 बजे तक देखिए कितना सौ वेबिनार हो रहे हैं ONPASSIVE का। तो ये जो marketing कैंपेन ना, डिमांड क्रिएट करने का प्रक्रिया जो है ना, ये इतना जबरदस्त हो गया, कोई भी कंपनी क्या कुछ भी कुछ नहीं कर सकते। ONPASSIVE का पावर इतना एम्पायर खड़ा हो चुका है दोस्तों। जस्ट कंपनी क्या करे, एक प्रोडक्ट से एक प्रोडक्ट इंटीग्रेट कर रहे हैं और जैसे ही जैसे ही हम आपको एग्जाम्पल दिया, आपका दुकान में sale बढ़ते गया तो आपको एक एक प्रोडक्ट लाते गया। उसी तरह ONPASSIVE भी जैसे ही फाउंडर स्टार्ट किया था, जैसे ही उसको डिमांड आया और जुड़ते गया जुड़ते गया और ONPASSIVE का जो एम्पायर है और भी ज्यादा प्रोडक्ट लाने का सोच आया और उस सोचते सोचते आज ऐसा खड़ा हो चुका है ऑल ओवर वर्ल्ड में एनी सेक्टर में ONPASSIVE दिखाई देगा आने वाले फ्यूचर में। तो इसमें आप सोचिए, आपको कुछ भी नहीं जानते इंटरनेट में, आप सोचिए इतना बड़ा कंपनी का आप फाउंडर है, आने वाले दिन में वो वॉलेट दुनिया का रेवोल्यूशन करेगा। मनी ट्रांजैक्शन एक कंट्री से एक कंट्री सेकंड में होगा, वो कनेक्ट हम लोग जो जूम मीटिंग करते हैं इतना लैंग्वेज में जूम में कनेक्ट होगा, वो जी में जो मेल है वो मेल हर प्रोडक्ट रेवोल्यूशन करेगा। और उस टाइम हम लोग बोल पाएँगे वो वॉलेट का फाउंडर है हम, मेल वो मेल का फाउंडर है हम, कितना हम लोगों का अच्छा लगेगा, कितना वैल्यू क्रिएट होगा वो सोचिए। नौ हजार का बात मत सोचिए, वो सोचिए कि आम लोगों का वैल्यू कितना होगा। और जिसका पास कस्टमर है उसका पास सब कुछ है। इंटरनेट का भी प्रक्रिया वही है, कितना रिव्यू होता है, कितना आदमी वहां पर देख रहे हैं, मतलब काउंट होता है मैन पावर। तो हम लोगों का पास ऑलरेडी बारह लाख मैन पावर जैसे लॉन्च होगा दोस्तों, ये हंड्रेड परसेंट नहीं लाखों करोड़ परसेंट गारंटी इतना रेवोल्यूशन होगा। और हम लोगों का जो छाती है ना थर्टी थर्टी टू जिसका है वो कितना चौड़ा होगा आप सोचिए, आप समझ नहीं सकते। आम लोगों का, आम आदमी का एक्सपेक्टेशन कितना हो सकता है, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख, एक करोड़, दो करोड़, पांच करोड़ नहीं, इसमें जितना साल जाएगा आप करोड़ों में करोड़ों में आएगा। मतलब कैसे आएगा वो ट्रैफिक, ट्रैफिक मतलब मैन पावर खड़ा करना, व्यूअर खड़ा करना, कस्टमर खड़ा करना। तो कंपनी ऑलरेडी कस्टमर खड़ा कर चुके हैं। और आप एक बात प्लान में तो जानते ही है कि one is to three ratio, अभी जो कंपनी का बारह लाख फाउंडर है उसका इंटू थ्री करो thirty six lakh, already forty lakh ID हो चुका है कंपनी में कस्टमर। तो ये हम लोग फाउंडर कितना ऊपर में जाएंगे ये सोचिए, कैलकुलेशन कीजिए। तो दोस्तों आ, हाँ, मेरा यहाँ से बोलने का मतलब क्या है, क्योंकि ये इंसान का ये जो मौका दुनिया भर और कभी नहीं मिलेगा, तो इसलिए हम लोग सब मिलके चाहते हैं कि जितने से जितने ज्यादा ONPASSIVE का फाउंडर बने, इंडिया का बनेंगे, और इंडिया में वो बंदा उसका एरिया में सबसे हेड होगा। और गवर्नमेंट को इतना टैक्स देने वाला है कि हम लोगों का गवर्नमेंट अल्टीमेट डेवलप होगा, और गवर्नमेंट डेवलप होगा मतलब इंडिया डेवलप होगा, अल्टीमेट ऑल पर्सन का डेवलप होगा दोस्तों। तो उसीलिए ONPASSIVE के जो सोच है, जो अपॉर्चुनिटी है, नहीं जानते, ऑल लैंग्वेज में वेबिनार होता है, जो आपको समझ में आता है आप देखिए, और जल्दी से जल्दी ये जो जुड़ा है उसको रिसर्च कीजिए, और तुरंत आप लोगों का रिलेशन में भाई जितना है अभी भी मौका है, ज्यादा दिन शायद नहीं मिलेगा, तो लाइए फाउंडर में और हम लोगों का खुद का डेवलप कीजिए और इंडिया का भी डेवलप कीजिए। ऐसे ही हम लोग इंडिया में 50% फाउंडर आने वाले देख लीजिए, वर्ल्ड का नंबर वन IT hub, IT सब कुछ होने वाला है, इंडियन नंबर वन होगा। ये मेरा एक्सपीरियंस बता रहे, मेरा सोच बता रहे। तो thank you, salute. आज, आज इतना तक, बहुत सारे होस्ट भी है यहाँ पर, को होस्ट भी है, लीडर भी बड़ा बड़ा मेरे जैसे, मेरे से बड़ा लीडर यहाँ पर है, वो लोग बताएँगे आप लोगों को। हम मिडिल मिडिल में जैसे टाइम मिलेगा आप लोगों का साथ आएँगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर हम लोग वन फैमिली में है, एक फैमिली मेंबर का कुछ भी होगा तो हम लोग बारह लाख आदमी खड़ा हो जाएँगे। जब लॉन्च होगा उसके बाद किसी का एक भी कुछ हो जाएगा तो हम लोग बारह लाख आदमी खड़ा हो जाएँगे उसको सपोर्ट करने के लिए। और मान लीजिए उस अर्निंग के पाँच पाँच डॉलर हम लोग सपोर्ट करते हैं तो बारह इंटू पाँच लाख साठ लाख डॉलर उसको मिलता है। तो मतलब आज तक दुनिया में ऐसा कोई सिस्टम नहीं हुआ जो आज तक इतना सपोर्ट मिलेगा, लेकिन ONPASSIVE में हंड्रेड नहीं करोड़ परसेंट मिलेगा दोस्तों। Thank you, धन्यवाद सर, आपको अच्छा लगा तो thank you दीजिए। हम लोगों के पास, आप लोगों के पास जरूर आएँगे जैसे जैसे टाइम मिलेगा सर। Thank you, नमस्कार sir. Hello hello,
Thank you sir, thank you, thank you Ashok ji, thank you very much. Sorry मैं म्यूट था तो uh, आपने बहुत ही बेहतरीन तरीके से डिफाइन किया, बिजनेस का विजन बताने का प्रयास किया।
okay okay,
साथियों, अ, अशोक सर ने क्या बताया, देखिए जब भी हम कोई बिजनेस करते हैं और बिजनेस करते हैं हम किसी ना किसी प्रोडक्ट का करते हैं, डेफिनेटली कोई ना कोई हमारा माल होता है, हम ऐसे बोल सकते हैं साधारण शब्दों में, और फिर उसका कस्टमर बेस देखते हैं, है ना, कोई भी व्यापार हम कितने कितने कस्टमर को अट्रैक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ खूबसूरती एक निकल कर आती है जो अशोक सर ने डिफाइन किया कि दोस्तों हम एक ऐसे प्रोडक्ट, हम ऐसे टूल्स का व्यापार है हमारा, यानी कि ONPASSIVE, कि जो 500 करोड़ कस्टमर्स हैं हमारे वर्ल्ड वाइड, 500 करोड़ इंटरनेट यूजर्स हैं और हम ग्लोबल हैं, तो आप ये अंदाजा, मतलब शायद ही कोई अंदाजा लगा सके कि कितने बड़े प्लेटफॉर्म पर आज आप बैठ चुके हैं फाउंडर मेंबरशिप के रूप में। और सभी लीडर्स जो भी आते हैं किसी भी मंच पर, वो डेफिनेटली हम सभी लोगों को यही बताने का प्रयास करते हैं कि आज जो वैल्यू ONPASSIVE अपनी और हम सभी फाउंडर्स की क्रिएट कर चुका है दोस्तों, इसको हमें समझने की जरूरत है।
হবে না। ওড়াতে পারি না। এরকম দুর্যোগে কি করে যাবো?
बहुत बेहतरीन Ashok sir, thank you very much.
thank you sir, thank you. जब जब टाइम मिले जरूर आएँगे, आप लोगों का साथ शेयरिंग कर, करेंगे, क्योंकि हम लोगों का काम है शेयरिंग करना, इंडिया को खुद को आदमी को इंसान को डेवलप करना हम लोगों का मकसद है।
जी हाँ, डेफिनेटली, डेफिनेटली, बिल्कुल जी जी बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली सर। चलिए आज के कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। हमारा, हमारे बीच हमारे एक साथी हैं ओमकार सिंह प्रेमी जी। प्रेमी जी आपको अनम्यूट का ऑप्शन दिया जाता है सर, आइए, welcome है आपका।
हेलो।
जी ओमकार जी।
नमस्कार सर जी, नमस्कार सभी ऑल ऑल पार्टिसिपेंट जो हमारे यहाँ पे हैं मौजूद, तो मैं सभी को नमस्कार कर रहा हूँ।
जी नमस्कार सर। जी।
और सर जी वो अभी जो जूम पे थोड़ी एक्टिविटी हुई थी तो वो मेरी गलती से हो गई थी, तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ।
अच्छा अच्छा, कोई बात
<laughs> वो थोड़ा गलती से हो गया था, तो कोई बात नहीं।
नहीं। जी जी, कोई बात
हाँ, तो जी सर जी, वो साथियों सभी साथी जो हमारे हैं, तो मैं बस यही कहना चाहूँगा कि सर जी ये जो हमें जो ONPASSIve यानी इतना बड़ा प्लेटफॉर्म जो हमें मिला है, ये भगवान ने हमको दिया है, खुद चुन के दिया है, चुन के।
नहीं। जी।
जी, और कुछ बहुत से साथी ऐसे भी हैं जो नेगेटिविटी, क्योंकि नेगेटिविटी उन लोग किन लोगों के मन में, जो उन लोगों के मन में जो जूम पे मीटिंग पे नहीं आ रहे हैं और भी वेबिनार वगैरह हो रहे हैं तो वो नहीं है सुन रहे, दूर हो उनसे, तो उनके अंदर ऐसा हो रहा है।
हाँ चलिए, बिल्कुल बिल्कुल ओमकार सिंह जी, चलिए आज हमारा डिस्कशन डे है और आप ONPASSIVE के फाउंडर मेंबर हैं डेफिनेटली, तो डिस्कशन हम करते हैं, हम कुछ आपसे बात करते हैं सर, अगर आपकी परमिशन हो तो।
हम्म। जी सर, जी सर, thank जी सर, जी।
हाँ वेरी गुड। जैसा हम हमारी और आपकी कई बार बात भी हुई है ओमकार सिंह जी के आप अभी अपने करियर की शुरुआत कर रहे हैं, जहाँ तक मैं समझता हूँ, है ना, स्टडी को लेकर बीएड वगैरह आपने की है, जैसा अपनी बात हुई थी, am I right?
Ji sir, ji ji sir, okay.
Okay okay. तो जैसा आप ONPASSIVE को समझ पा रहे हैं, तो हम ये जानना चाह रहे हैं ताकि हमारे और भी जो साथी हैं, पार्टिसिपेंट्स हैं, फाउंडर मेंबर है, वो उनको वो भी इस पे समझ बना पाए।
जी।
आप कितना समझ पाए कि भाई किसी भी इंटरनेट बिजनेस के लिए ट्रैफिक का क्या महत्व होता है?
जी सर, जी सर, जी सर, इतना थोड़ा बहुत हम जानते हैं, इतना नहीं जानते हैं, इतना जानते हैं थोड़ा।
नहीं नहीं, जो जो भी थोड़ा जो भी आप, हम फिर बात करेंगे ना, हम उस पर डिफाइन कहीं ना कहीं निष्कर्ष पर निकलेंगे।
जी सर, जी इंटरनेट का जो सर जी जो ट्रैफिक है, तो हम लोग आज बहुत सारे साथी ऐसे भी हम जो हैं लोग हैं इंटरनेट यूज कर रहे हैं सर जी आज के ज़माने में, तो व्हाट्सएप चला रहे हैं, फेसबुक चला रहे हैं, तो उनसे सर जी क्या है कि यानी हम किसी, किसी भाई लोग सभी किसी लोगों को यानी किसी को भाई को ये कोई फ़ायदा नहीं हो रहा उससे, कुछ चला रहे लोग और कह रहे भाई हमारा तो उसमें कोई उसे घाट नुकसान नहीं हो रहा, तो हमारा कोई फ़ायदा भी नहीं हो रहा है।
हाँ हाँ।
बहुत से लोग चला रहे हैं, यूज कर रहे हैं। तो इसमें जो अगर इसका जो टारगेट ट्रैफिक इसमें जो बढ़ रहा है, इसके जो और भी जो फेसबुक है तो फेसबुक के भी फाउंडर हैं, तो इसका जो रेवेन्यू है, इसका जो टारगेट ट्रैफिक है जितना भी है, और उसी हिसाब से इसका जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा है तो वो उन्हीं को पता है जो इसके फाउंडर है, अदरवाइज किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं पता है।
ओके, तो मतलब ट्रैफिक से मतलब क्या समझते हैं आप इंटरनेट पे? ट्रैफिक का मतलब क्या होता है?
जी सर।
ट्रैफिक का मतलब क्या निकालते हैं आप जब हम इंटरनेट पे बात करते हैं? सभी आपने देखा होगा अभी हमारी प्रेजेंटेशन में तो टारगेटेड ट्रैफिक ONPASSIVE करने जा रहा है, हम ही ट्रैफिक होने जा रहे हैं, तो आप इस बात से क्या समझते हैं कि भाई इसका मतलब क्या निकालते हैं आप?
जी सर, जी टारगेट ट्रैफिक जो जो है सर जी है तो उसका हम जो मतलब समझते हैं तो वो ये समझते हैं सर जी कि इससे क्या होता है कि टारगेट ट्रैफिक करने से क्या होता है कि जो हमारा जितना अच्छा टारगेट ट्रैफिक हो जाएगा तो उसका उतना अच्छा जो उसका जो रेवेन्यू है वो अच्छा जनरेट होगा। अच्छा टारगेट ट्रैफिक हो तो उसका जो रेवेन्यू वो अच्छा जनरेट होगा।
चलिए बिल्कुल बिल्कुल सही कहा कि जितना ज्यादा ट्रैफिक होगा उतना ज्यादा रेवेन्यू जनरेट होगा, ये बात इसमें तो कोई मतलब शंका शुबा नहीं है।
जी जी जी।
लेकिन साथियों ट्रैफिक का मतलब क्या है? ट्रैफिक का मतलब है जैसे आपकी दुकान है, आपकी दुकान के ऊपर कितने ग्राहक आते हैं, है ना, कितने विजिटर आते हैं।
जी जी।
मान लीजिए आप आपकी किसी कम, मतलब किसी एरिया में एक शॉप है और आपकी दुकान के बाहर से बहुत सारे लोग आते जाते होंगे, है ना, उनमें से कुछ लोग आपकी दुकान पर चढ़ते होंगे और जो सारे चढ़ते हैं, जरूरी नहीं कि सारे के सारे लोग सामान खरीदते हैं, लेकिन उसमें से कुछ सामान खरीदते हैं और आपका व्यापार चलता है। ट्रेडिशनल या कोई भी हम बात करते हैं बिजनेस की। और इसी तरीके से my dear friends, internet के ऊपर जब भी कोई वेबसाइट, किसी का पेज, किसी का चैनल, किसी का कुछ भी, जैसे यूट्यूब चैनल्स हो गए, है ना, ट्विटर अकाउंट्स हो गए या फेसबुक पेजेस हो गए या कहीं जो भी हम इंटरनेट पे करते हैं, हमारे उस वेबसाइट से लेकर चैनल से लेकर जो भी पेज है, जो भी कुछ है, उस पर कितने लोग विजिट करते हैं, है ना, जितने ज्यादा लोग विजिट करेंगे उस बात को बोला जाता है इंटरनेट पे ट्रैफिक।
जी जी जी। ट्रैफिक।
और इसकी किसी भी वेबसाइट की वैल्यू इंटरनेट पे बनती है कि आपके उस वेबसाइट के ऊपर कितने ज्यादा विजिटर हैं या आपके पेज के ऊपर कितने ज्यादा फॉलोअर्स हैं, है ना।
जी जी।
अब हमें यहाँ पर एक चीज समझनी है, आपने जितने भी ये बड़े-बड़े फिल्म स्टार, क्रिकेट स्टार या जो जितने भी लोग ये हैं, सेलिब्रिटीज हैं, इन सब के पेज होते हैं, है ना, इनके लाखों लाखों में फॉलोअर्स होते हैं।
जी जी।
अब हमें यहाँ इन, इस पर समझना होगा, उनके लाखों में फॉलोअर्स हैं, आपको पता है कि उनसे अगर किसी भी एडवर कंपनी को अपने किसी एक प्रोडक्ट के बारे में अपने पेज पर इंफॉर्मेशन डलवानी है तो वो उसके फॉलोअर्स की संख्या के आधार पर निश्चित करते हैं अपने रेट को।
जी सर। जी जी।
जैसे कि एक बार अभी ये किसान आंदोलन जब चल रहा था हमारा, तो हमारे यहाँ हरियाणा में और दिल्ली बॉर्डर पे, तो आपने देखा होगा कि एक तीन सेलिब्रिटीज ने इसके फेवर में कुछ पोस्ट डाली थी ट्विटर पर।
जी जी।
एक सिंगर थी यहाँ कहीं की थी, यूएसए की कहीं की भी, आपने अंदाजा होगा, हैरान हो जाओगे कि उसने एक मतलब पोस्ट डालने के कितने पैसे लिए होंगे, आप अंदाजा लगा सकते हैं सर?
जी, जी, जी।
एक मैसेज डालने के अपने अकाउंट में, अपने अकाउंट से सत्रह करोड़ सत्ताईस लाख रुपए लिए थे। और ये मैं नहीं बोल रहा, ये सुधीर चौधरी जी ने डीएनए में जो जी टीवी का प्रोग्राम आता है उसमें बोला गया, सत्रह करोड़ सत्ताईस लाख रुपया एक पोस्ट डालने के लिए।
जी। जी, ओ जी, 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 जी।
क्यों लिए भैया, क्यों दिए किसी ने? सोचो, उसका रीजन ये था कि उसके अकाउंट के ऊपर दस करोड़ फॉलोअर थे उसके पेज पे, या उसका जो भी था ट्विटर अकाउंट या जो भी था, दस करोड़ फॉलोअर, यानी कि दस करोड़ क्या है वो ट्रैफिक।
जी, जी।
जैसे ही उसने एक पोस्ट डाली, ये जितना भी बिजनेस है ना my dear friends, अगर इसकी आप गहराई में उतरे तो कोई भी बिजनेस एडवर्टाइजमेंट का आधार होता है, मतलब एडवर्टाइजमेंट उसका आधार होता है। अब जैसे उसने एक पोस्ट डाली तो सीधा सीधा दस करोड़ लोगों तक चली गई, राइट?
जी, जी। जी, जी।
कम समय में, एक सेकंड, दो सेकंड मैक्सिमम, पाँच सेकंड में वो पोस्ट दस करोड़ लोगों तक वायरल होगी। और इसको कहते हैं वायरल करना, वायरल होना। और जैसे वो रीट्वीट किया गया होगा तो अगले ही कुछ सेकंडों में वो दस करोड़ से अगर एक एक भी, अगर दो दो फॉलोअर भी उनके होंगे सबके, तो बीस करोड़, तीस करोड़, पचास करोड़, यानी कि पूरे वर्ल्ड के अंदर वो वायरल हो गई खबर।
बिल्कुल।
इसी तरह से फेसबुक है, फेसबुक पर क्या है, दो सौ पिचहत्तर, दो सौ पिचहत्तर से यानी कि पौने तीन सौ करोड़ यूजर हैं। तो ये जो यूजर हैं फेसबुक के, वो फेसबुक के लिए एसेट है, एसेट है, और यही ट्रैफिक है। इसी तरह से इंटरनेट जब ONPASSIVE काम करेगा दोस्तों, ONPASSIVE आज क्या है, ग्यारह लाख के करीब हमारे फाउंडर मेंबर हैं, है ना?
जी। जी सर, 11 से ऊपर है सर जी।
जैसे ही, हाँ, ग्यारह बारह लाख होने जा रहे हैं, जैसे ही हम मार्केट के अंदर आएँगे या जो हमारा सेमी लॉन्च चलेगा या जो जिसे marketing कंपेनिंग कहते हैं, आप इसके एक एक टूल को समझिए।
12 लाख जी।
जैसे मान लीजिए ओ कनेक्ट ही आता है, ओ कनेक्ट जब मार्केट में आया तो ओ कनेक्ट को यूज करने वाले जितने लोग होंगे तो, और जब इनकी संख्या बढ़ेगी करोड़ों में जाएगी, तो करोड़ों लोग क्या हो गए उन ओ कनेक्ट के लिए वो ट्रैफिक हो गए। और ओ कनेक्ट किससे ऑपरेट होगा? ONPASSIVE से होगा, या आपके, आपके, आपकी वेबसाइट या हमारी वेबसाइट रहेगी उसके थ्रू होगा। तो वो उस जितना ज्यादा लोगों का आना जाना रहेगा वो आपके लिए कई तरह से रेवेन्यू जनरेट करता है।
जी।
एडवर्टाइजमेंट है, लाइक्स है, शेयर है, और कई तरह के फंडे हैं इंटरनेट के ऊपर। अगर हम इसलिए हम ज्यादा गहराई में ना उतर नहीं उतरते हुए भी हम ये बात करते हैं कि ये जो ट्रैफिक की बात की जा रही है, जब हमारे एक बार सोच के देखें कि हमारे इस बिजनेस में जब पचास से ज्यादा टूल्स रहेंगे तो हर तरह का व्यक्ति हमारे टूल्स को यूज करने वाला है, हर तरह के प्रोफेशन का व्यक्ति हमारे इन टूल्स को यूज करने वाला है।
जी, जी।
यानी कि अगर 500 करोड़ में से अगर हमने 50% मार्केट को भी कवर कर लिया, 200-250 करोड़ सोचें एक बार 200, 250, 300 करोड़ लोगों तक ONPASSIVE आने वाले एक डेढ़ दो साल में जब पहुँचता है तो वो हम ही तो ट्रैफ़िक हो गए पूरे वर्ल्ड के।
जी, जी। जी, जी। वो तो
तो ये पावर है my dear friends ONPASSIVE की। ये लोग पागल नहीं है पूरे वर्ल्ड के जो इतने पेशेंस के साथ इन सारी चीज़ों के ऊपर धैर्य बनाकर इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि जब ये पूर्ण रूप से तैयार होकर आएगा और ये लॉन्च होगा। तो ये एक छोटा सा प्रयास था कि हमने आपसे का साथ एक पॉइंट पर डिस्कस किया। ओमकार जी
जी, जी, जी सर जी, जी, जी सर जी, बहुत से बहुत से साथी यानी हमारे जो फाउंडर साथी हैं, तो जो भी प्रोडक्ट हैं, तो मेरे हिसाब से जितना ज़्यादा नॉलेज कर लिया जाए इन प्रोडक्ट वगैरह और अपनी कंपनी का जो, तो उतना ही ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इंटरनेट का कोई वो इंटरनेट का कोई वो नहीं है, यानी इतना बड़ा इंटरनेट के जितना इसके बारे में बारे में जो इन्फॉर्मेशन कर लोगे उतना ही बहुत कम है ये।
बिल्कुल अनलिमिटेड अनलिमिटेड है सर, अनलिमिटेड है।
तो बहुत जी सर जी, इसमें ज हाँ, सर जी इसमें जैसे हमारे जो प्रोडक्ट आ रहे हैं, तो इस प्रोडक्टों के बारे में हमें बड़ी बारीकी से हमें फाउंडर लोगों को ज़्यादा करना चाहिए। फाउंडर लोगों को बड़ी बारीकी से अपने क्योंकि हमारा खुद का बिज़नेस है, खुद का कंपनी है, तो ब हमें अपनी खुद कंपनी के बारे में जानकारी नहीं होगी अच्छे से, तो आगे चल के लोग पूछने वाले हैं फिर, पक्का पूछेंगे मुझे पता है।
बिल्कुल मैं देखिए बिल्कुल, और यही चीज हम ये इसलिए कहते हैं कि केवल वेबिनार से, अब देखिए बहुत सारे लोग तो वेबिनार से कनेक्ट हो रहे हैं तो बहुत सारी चीजों को समझ भी पा रहे हैं, लेकिन आप ये समझिए कि जो लोग बिल्कुल कनेक्ट नहीं है वो क्या तो समझ बना पा रहे होंगे और केवल वो इंतजार में बैठे होंगे भैया पैसे आए पैसा आए, और इसीलिए बहुत सारे लोग बैठे रहते हैं, मतलब बोलते रहते हैं।
हुँ। जी, जी, जी। बस, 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 बस।
कभी कभार आपके पास भी या हमारे पास साल छह महीने में फोन करेंगे, भैया कब हो रही है तुम्हारी कंपनी ONPASSIVE लॉन्च?
सब जी, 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 जी।
<laughs> तो भैया, तो मेरा सवाल होता है भैया ये आपकी नहीं है क्या, अगर आप फाउंडर हैं तो?
<laughs>
तो चलिए ये तो चलता रहेगा, लेकिन हम तर, अपनी तरफ से प्रयास करते रहे कि बेहतर से बेहतर समझ बनाए। दोस्तों ये इतना गंभीर, मतलब गंभीर तो नहीं, इतना डीप कौन विषय है, इतना डीप विषय है इस सारी चीजों को, प्रोसेस को समझने के लिए। आज मैं बात करूं आपको, मैंने क्लाउड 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 क्या बोलते हैं, क्लाउड स्टोरेज या क्लाउड कंप्यूटिंग, इनके ऊपर थोड़ा सा जानकारी ली। दोस्तों इतन मतलब एक एक चीज इतनी गहरी है, एक एक चीज इतनी गहरी है। आज हम आपने गूगल ड्राइव का नाम सुना होगा, यूज किया आपने गूगल ड्राइव?
जी, जी।
कुछ फाइल वगैरह सेव की है आपने
जी। जी सर, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत किया है।
ना? जो हम गूगल ड्राइव यूज करते हैं वो क्या है, वो क्लाउड है।
जी।
मतलब क्लाउड का मतलब क्या है कि आपके पर्सनल, जैसे हम अपना कंप्यूटर या लैपटॉप या फोन लेते हैं, उसके अंदर हम कोई भी फाइल या फोटो या वीडियो सेव करते हैं, है ना?
जी, जी, जी।
तो लेकिन अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है तो आप, आप कहीं बाहर जा रहे हैं, आपके पास फोन नहीं है, लैपटॉप आपका नहीं है, तो आप उस फाइल को रिसीव कैसे, मतलब वहां कैसे ऑपरेट कर पाएंगे?
जी।
नहीं कर पाएंगे।
नहीं कर पाएँगे, जी, बिल्कुल।
उसके लिए होता है क्लाउड।
कि आप विश्व में कहीं भी जाएँ, आपको कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप अपने, आपके पास क्लाउड पर आपकी स्टोरेज है तो आप वहाँ से उसको इजीली किसी भी सिस्टम पर बैठकर अपनी ईमेल आईडी या जो भी लॉगिन डिटेल है वो डालकर अपनी इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं, है ना।
जी जी।
और चलो वो, चलो ये एक अलग टॉपिक है, लेकिन काफी गहराई है दोस्तों, ये, ये टेक्नोलॉजी बहुत विशाल है, इसलिए हमें इसको समझने की लगातार जरूरत है।
बहुत विस्तार है।
चलिए, thank you Omkar ji, thank you very much, नमस्कार।
Thank you, नमस्कार sir जी, नमस्कार जी, thank you sir.
चलिए नेक्स्ट हमारे साथी हैं, हमारे बहुत ही आदरणीय साथी हैं मिस्टर मधुसूदन बांदे जी। तो बांदे सर, आपको इन वेलकम करते हैं, हम स्वागत करते हैं, आप आइए और हम डिस्कस करते हैं sir।
Thank you Harish ji thank you.
Welcome
मैं मधुसूदन बांडे महाराष्ट्र अमरावती से बात कर रहा हूँ। मैं रिटायर्ड एजुकेशन ऑफिसर हूँ सर।
जी।
और ये इसमें अपने इसमें जुड़ा हूँ बहुत दिन से। तो बात ऐसी है सर, अभी बहुत दूर चले गए अपन, अभी अभी पीछे मुड़ने का कोई चांस नहीं है, ये समझने की बात है। बहुत सारे सारे लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने एमएलएम किए होंगे अभी तक के, तो बहुत फंडे चलते सर। फंडे देखने का इंडिया में फंडे अगर देखना है तो बहुत देखे अभी तक, अभी भी चल रहे, तो बड़े अच्छे फंडे आते आते हैं। कई कई प्रोडक्ट के आते हैं, कभी कई ये बेचो, कभी वो वो बेचो, जैसे बहुत सारा कंपनी है, नाम लेने की कोई जरूरत नहीं, हम बहुत सारे किए हुए हैं। लेकिन सोचने की बात है कि ONPASSIVE में और ये एमएलएम में अभी तक लोग जो अभी तक भी बोल रहे हैं कि भाई ऐसा होता, ऐसा बहुत कंपनियां आ गया, बहुत कंपनियां चले गया। अरे भाई डिफरेंस तो देखो तुम तुम वो तो उसकी तुलना तो करो दो, दोनों की, यानी दो, कोई इधर क्या कंपनी की और ये ONPASSIVE की, आपके दिल में तो करो तुलना भाई कि ये इंडिया की कंपनियां थे, ये ऑल वर्ल्ड की कंपनी है, ये एक बात। दूसरी बात ऐसी कि इसमें जोड़ने का कोई जरूरत नहीं है, उसमें जोड़ना पड़ता है, बहुत सारे बहुत सारे देखना पड़ता है, कोई आता क्या भाई, कोई किसको बोलो किसको बोलो, दुनिया भर के लोग अपने को बोलते, जब डूब जाती तो हंड्रेड परसेंट डूब जाती, तो कितना डूब गया, कितने लोगों के मस्तक मारी हो गई, अपनी मस्तक मारी। ये कुछ लोग सोचते नहीं, क्या सोचते सिर्फ कि भाई ऐसा कंपनी आ गया, हमने काम किया कंपनी में और हम हमको कुछ मिला नहीं, मिला भी तो जितना मिला उससे ज्यादा चले गया। तो ऐसा ही ऐसा ही सोचना ये ये भी चल रहा। और कैसी बात है सर, जब लोगों का सोच कैसा है कि तुरंत तुरंत कुछ मिल गया। अभी मेरा बच्चा, मेरा लड़का है बेंगलोर में सर, देखो कैसा होता।
जी।
आ, वो आईआईएम की आईआईएम में पढ़ता है सर वो। तो आईआईएम में पढ़ता तो अभी एक महीने के लिए वो आ गया था अपने घर में। वो फाउंडर है लगे तो वो फाउंडर है ONPASSIVE का उसको सब मालूम है।
जी।
लेकिन क्या होगा वहाँ से आप बेंगलोर से एक फ़ोन आ गया देखो कैसा है सर। ये लोग क्या करते किसको तो भी अच्छे आदमी को यानी अच्छे आदमी को पकड़ लेते बराबर कि भाई इसकी इमेज थोड़ी अच्छी है कि नहीं तो एक आधे एक आधे ऑर्गेनाइजेशन का आदमी पकड़ लेते। तो ऐसा एक आदमी उन्होंने आईआईएम का ही एक लेक्चरर के बोलो कि आईआईएम का एक ऐसे सिस्टम का आदमी पकड़ लिया और क्या फंडा लाया सर? देखो कि बीस हजार मैं सभी फाउंडर को बोलता अपने सभी लोगों को, है ना, समझने की बात है ये कि बीस हज़ार रुपए डालो और बीस हज़ार रुपए डालने के बाद पाँच दिन के बाद आपको पाँच पाँच सौ रुपए रोज के आपके अकाउंट में जमा हो जाएँगे। पाँच पाँच सौ रुपए सर, पांचवें दिन से पाँच पाँच सौ रुपए वो दे रहे हैं तो ये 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 अपने को समझता कि मनी मनी रोटेशन का गेम है वो। तो वो लड़का बोल रहा था कि भाई क्यों क्यों कर रहे भाई हम? तो कॉलेज के लड़के को खर्चने को पैसे नहीं रहते भाई। तो तुम कहाँ से दे रहे भाई? तुम उसमें से दे रहे ना। तो जब आपको दस हज़ार रुपए मिल जाएँगे
म्यूट हो रहे हो मधुसूदन सर आप शायद कॉल आ गई आपकी।
बहुत सारे चलते हैं।
जी।
अरे आवाज़ आ रही सर?
हाँ जी हाँ जी सर।
तो ऐसे बहुत रोटेशन अरे क्या करना सर? उसमें तुलनात्मक उसका यानी स्टडी करना चाहिए थोड़ा। तो अपन तो अब जो मालूम नहीं था अपने को, उस पर भी अपन राज कर रहे हैं अभी। अपन नहीं सोच रहे थे 2018 में 2019 में 2020 में, ये नहीं सोच रहे थे अपन कि ये भी होगा। मैंने आपको वो एक क्वेश्चन पूछा था सर कि भाई यूट्यूब सरी का क्योंकि डाटा सरी का अपना डाटा, यानी अपन डाटा दूसरे से लेते हैं अभी तो वो होगा कि नहीं होगा ऐसा अपन को मालूम। अपन अभी डाटा में चले गए अपन अपन यूट्यूब सरी का भी आप सिर्फ़ अपना क्या रहेगा एक वो भी हो जाएगा कि सर्च इंजन सर्च इंजन का रहेगा ये तो वो सर्च इंजन भी आने की है है जो उसके उनके दिमाग में कॉन्सेप्ट होगा ही जो क्योंकि पूरा
भाई भाई मधुसूदन सर सर्च इंजन भी किस कैसे ऑपरेट करता है? सर्च इंजन भी डाटा सेंटर से ही ऑपरेट होता है।
डाटा सेंटर से ऑपरेट करता है।
हाँ हाँ जिनके पास जितना ज़्यादा भाई गूगल क्या है? गूगल एक सर्च इंजन है तो गूगल के पास क्या है? गूगल के पास डाटा सेंटर्स हैं तभी तो वो कोई भी चीज़ डालते हैं सर्च करते हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन आ जाती है। That is डाटा सेंटर हाँ तो अपना भी ये सारी चीज़ें इन फ्यूचर होने जा रही हैं सर डेफिनेटली
आ जाती है। हाँ ना तो वो डाटा मैंने क्या रही तो ये सोचने की बात है। जैसा कि सर हरी सर पहले ये बात अभी इतने बातें आ गए इतने सामने आ गए सब अपना अपना तो ये समझने की बात है ना सर कि थोड़ा सोचने की बात है लोगों की। तो ऐसा नहीं है ना कि ये पीछे चले जाएँगे करके अभी। यानी ऑल वर्ल्ड में चल रहा है। सर आपकी बात हरदम मेरे दिमाग में आ जाती कि एक आदमी बहुत सारे आदमी को बहुत दिन तक मूर्ख नहीं बना सकता। जैसे अशोक सर ने बोला अभी कि अपने इंडिया में अपन तो वो कुछ तो भी शब्द है उनका आ, वो इंडिया में हो सकता है ये कि लेकिन अदर कंट्री में ये वो कुछ तो भी बोलता ना शब्द है वो मूर्ख मूर्ख का शब्द है उनका अशोक सर का।
बुडबक है।
<laughs>
बुडबक बुडबक।
अच्छा शब्द लगा मेरे को सर। <laughs> तो अपने इंडिया में हो सकता है ये लेकिन फॉरेन कंट्री में नहीं हो सकता। सर अपनी इंडिया में भी तेलंगाना में आंध्र प्रदेश में ये होता नहीं सर।
हाँ जी।
वो वो लोग वो लोग एमएलएम को नहीं मान्यता देते। तो वहाँ भी अपनी मान्यता चल रही जा रही है अपनी इंडिया में भी चल रहा है कई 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 स्टेट में। तो ये सोचने की बात है सर बड़ा अच्छा हो रहा है बड़ा अच्छा लग रहा है हो ही जाएगा।
हाँ।
अभी दिन नजीक आ रहे sir. Thank you sir thank you.
बिल्कुल बिल्कुल मधुसूदन जी और इंडिया में भी सारे बुड़बक नहीं बैठे हैं। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल। चलिए thank you thank you Madhusudan sir आपने पार्टिसिपेट किया। साथियों देखिए हमें थोड़ा सा ये लगता है कि आप हमारे बीच में बहुत सारे साथी हमारे रेगुलर अटेंडी हैं तो आप सभी भी थोड़ा सा पार्टिसिपेट किए कीजिए अपने भावनाओं को व्यक्त कीजिए हमें भी अच्छा लगेगा और आप आपके लिए भी ये एक अच्छा रहेगा ताकि जितने ज्यादा आप आगे आकर बात करेंगे लोगों के अंदर आपके नाम की आपके आपकी पहचान बनती है तो ये एक अच्छी बात है। और ONPASSIVE डेफिनेटली दोस्तों दाम से पहले नाम का बिजनेस है। दाम तो बाद में आएँगे डेफिनेटली जो आएँगे, लेकिन उससे पहले आप जो जीवन में हर एक आदमी की एक इच्छा शक्ति होती है कि उसकी एक पहचान बने सफ, सफेद अक्षर पर काले अक्षरों सफेद कागज पर काले अक्षरों से उसका नाम लिखा जाए तो ये हर एक आदमी के एक अंदरूनी इच्छा होती है। ये शेक्सपियर ने लिखा था और उन्होंने भी नीचे अपना नाम लिखा था। तो हर आदमी की इच्छा है कि उसकी एक पहचान बने, उसका एक नाम हो और ONPASSIVE जैसे बेहतरीन प्लेट इतने आसान तरीके से आप पूरे वर्ल्ड में पहचान बना सकते हैं। देखिए आज हम हमारा जब भी प्रोग्राम होता है हम भी आप ही की तरह फाउंडर मेंबरशिप फाउंडर मेंबर हैं और नॉर्मल से फाउंडर की तरह ही हमने शुरुआत की थी, लेकिन इसको समझने का प्रयास किया और आज हम जैसे जैसे आगे बढ़ते चले गए, आज हमारा वेबिनार के कंपनी के वेबिनार्स के अंदर हमारी भी नाम आ जाता है, आज हमारे भी पोस्टर आ जाते हैं उसके अंदर जिस जब भी हमारा इंटरनेशनल या उस पर टीम चैंपियन पे प्रोग्राम रहता है। यानी कि पूरे वर्ल्ड के अंदर कहीं ना कहीं लोगों के अंदर, पूरे वर्ल्ड में जितने भी लोग हैं वो देखते होंगे तो कहीं ना कहीं उनको पता है कि भाई हरियाणा बहादुरगढ़ वो इंडिया में HARISH SHARMA या सुभाष नैन जी भी हैं जो प्रेजेंट कर रहे हैं ONPASSIVE को।
तो एक पहचान बनाने का एक मौका है, नाम कमाने का एक मौका है। दाम तो डेफिनेटली आने वाले समय में आएँगे ही आएँगे, लेकिन दाम से पहले आप नाम और पहचान बना सकते हैं ONPASSIVE के अंदर। और हमारा ये छोटा सा एक प्लेटफॉर्म है, इस पर आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपने लाकर आप अपनी टीम को अट्रैक्ट बुलाइए, इनवाइट कीजिए और अप आगे बढ़कर, क्योंकि लीडर वो होता है दोस्तों जो खुद करके दिखाता है पहले, ये नहीं कहता है कि आप ये करिए, आप मीटिंग अटेंड कीजिए, आप मीटिंग अटेंड कीजिए, आप अपनी टीम को बोलते रहें और आप अटेंड ना करें तो भी ये बात बनने वाली नहीं है। लीडर, लीडर वास्तव में वो होता है जो खुद करके दिखाता है और फिर अपने टीम को मैसेज देता है। तो आप अपने ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस मंच पर लाकर इसका बेनिफिट उठा सकते हैं और बड़े मंच पर मौका ना भी मिले शायद, लेकिन इस मंच पर ये आपके लिए है, ये आपका अपना मंच है। खुल के बिंदास होकर आप इसका बेनिफिट उठाइए, अपने ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस मीटिंग का इनविटेशन दीजिए, इनवाइट कीजिए और आप फ्रंट में आकर काम कीजिए। हम, मेरा तो यही आप सभी लोगों के लिए आज के दिन संदेश है। Thank you very much. आज का प्रोग्राम बहुत शानदार रहा और आगे इस कार्यक्रम को कंक्लूड करने के लिए अगर मैं चाहूंगा सुभाष नैन जी अगर हैं तो वो अपने कोई विचार रखना चाहते हैं तो वो मोस्ट welcome है उनका। सुभाष सर आप अवेलेबल हैं? I think वो ड्राइविंग में थे। चलिए, हम आज समय भी हो गया है साथियों, तो आज के हम कार्यक्रम को कंक्लूड करते हैं और कंक्लूड करने के लिए हम अपने सीनियर साथी मिस्टर ओपी वर्मा जी को इनवाइट करते हैं, जो कि बहुत ही शानदार, बहुत बेहतरीन तरीके से ONPASSIVE की समझ बना रहे हैं, लीगलिटी के ऊपर समझ बनाते हैं और इस पूरे पूरे इस इश्यूज को बहुत सुलझे हुए तरीके से समझते भी हैं और समझाते भी हैं। तो welcome, welcome sir, OP Verma ji, आप आइए प्लीज और आज के कार्यक्रम को कंक्लूड कर कर समापन की तरफ ले जाइए। Welcome sir.
Thank you, thank you HARISH sir. आज बहुत बहुत बढ़िया रहा सर। अशोक जी ने बड़ी बहुत बहुत महत्वपूर्ण जानकारी हमें दी, बांडे सर ने भी बहुत अच्छा बताया सर। और इसी तरीके से हमारे जो साथी हमें सर नॉलेज देते हैं और इस मंच से लेते हैं, यही इस मंच का पर्पज था सर कि हम ज्यादा से ज्यादा नॉलेज आपस में डिस्कस करके एक दूसरे को हम नॉलेज दें और लें। और साथियों, ONPASSIVE एक समझने का बिजनेस है, ना कि अपने कुछ करने का। हम कर कुछ नहीं सकते इसके अंदर, सिर्फ हमने इसको समझना है। अगर हमारे समझ में ये बात आ जाती है कि ये है क्या चीज, बाकी सारी प्रॉब्लम है तो ये अपना आप ही हल कर देगा। तो साथियों, इसको समझने की कोशिश कीजिए, ज्यादा से ज्यादा वेबिनारों के साथ टच में रहिए, जितनी ज्यादा से ज्यादा नॉलेज गेन करेंगे फ्यूचर में जब हमारा ये बिज़नेस लॉन्च होगा तो उस वक्त हमें बहुत काम आएगी, क्योंकि पीछे से थोड़ी सी अपने टूल आए थे, उस वक्त भी कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम लोगों ने क्रिएट हुई थी, उसका कारण सिर्फ़ यही था कि उनको नॉलेज नहीं थी। एक मेल चेंज करने का ऑप्शन आया था, उसके लिए उन्होंने पूरी की पूरी एलसी टीम को हिला के रख दिया, जबकि वो सारा काम हम सेल्फ कर सकते थे, उसमें हमें किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं थी। तो साथियों, टच में रहिए, बिज़नेस की ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज लीजिए, क्योंकि ये बिज़नेस हमारा है। अब तो चलो ये वेबिनार वगैरह चल रहे हैं, कुछ बताने वाले भी हैं, लेकिन जब ये फुल फ्लेज लॉन्च हो जाएगा तो हमें बताने वाला कोई नहीं मिलेगा। हम अपनी खुद जिम्मेवारी पे ही काम करेंगे। अगर हमारे को नॉलेज नहीं होगी तो हम फेल हो जाएँगे। हमारे को इतनी बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिलने के बावजूद भी हम कुछ भी गेन नहीं कर सकेंगे। तो इन्हीं के साथ साथियों में आज का मीटिंग का समापन करते हैं। कल हम एक नए सेशन में फिर हाजिर होंगे। तो सर अनम्यूट का ऑप्शन दीजिए।
सभी को दे दिया गया है।
We are so in it to win
We are so in it to win it.
We are we are so in it to win it.
so
हमें गर्व है कि हम ONPASSIVE करते
है कि हम ONPASSIVE करते हैं।
हम गर्व करते हैं हम करते हैं हम अंदर हैं
कि
All the best my dear friends. Thank you thank you very much.
Thank you sir.